जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मिनी रोटरी ग्राइंडर है और इसको हम मल्टीपर्पज़ यूज़ में ले सकते हैं। तो यहाँ पे ये काफ़ी सस्ता भी है और इस वीडियो में हम इसके बारे में जानते हैं। हेलो दोस्तों, जीरो लैब में आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैंने अभी हाल ही में एक ये mini Grinder जो है, जिसको हम rotary tool कहते हैं, को परचेस किया है। तो मैं इस वीडियो में इस rotary tool के बारे में आपको जानकारी दूंगा। यहाँ पे इसको कैसे ऑपरेट करना है और इसके जो भी स्पेसिफिकेशंस हैं वो हम जानेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको नज़दीक से दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे इसका वोल्टेज जो है देख पाएंगे 130 वाट है, 220 वोल्ट से 240 वोल्ट एसी पे ऑपरेटेड है, 10,000 से 32,000 पर मिनट इसकी रोटेशन स्पीड है, 3.2 mm का इसका चक है और स्पेंडल लॉक फीचर है। साथ ही बीएमसी बॉक्स, यानी ये जो पैकिंग बॉक्स आप देख पा रहे हैं ये बीएमसी बॉक्स में जो है आता है। यहाँ पे इसके साथ में एसेसरीज क्या क्या है ये भी आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे बॉक्स के ऊपर ही ये चीजें मेंशन है, आप यहाँ पे देख पाएंगे कार्बन ब्रशेस का एक सेट है, इसके अलावा फ्लेक्सिबल सॉफ्ट है, साथ ही 38 पीस की एसेसरीज है और 14 पीस की ग्राइंडिंग स्टोन्स और डायमंड बिट्स की एक और एसेसरीज है इसके साथ में। तो total number of accessories जो फ्री है इसके साथ में वो 52 पीस एसेसरीज जो है इसके साथ में फ्री आती है। तो यहाँ पे ये हमारे बॉक्स के ऊपर ही मेंशन है। चलिए इस बॉक्स को खोल के हम देखते हैं कि इसके अंदर और हमें क्या-क्या मिला है। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि कुछ इस तरीके का ये बॉक्स है, काफ़ी मजबूत मुझे ये बॉक्स लगा। चलिए हम इसको ओपन करते हैं और इसके बाद इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हैं आप यहाँ पे देख पाएंगे। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि इसमें एक यूज़र मैनुअल दिया गया है, जो कि आप इस वीडियो को पूरा वॉच करेंगे तो इसकी आपको जरूरत नहीं पड़ेगी कि आप इसको रीड करें। तो इसको मैं साइड में रख देता हूं। यहाँ पे जो हमारा mini Grinder है आप देख पा रहे हैं कुछ इस तरीके का है। इसमें काफ़ी लंबी केबल दी गई है और ये हमारे 220 वोल्ट, अ, जो इनपुट एसी सॉकेट है उसमें लग जाएगा। तो यहाँ पे ये ग्राइंडिंग टूल है, इसको हम साइड में रखते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देखेंगे कि जो एसेसरीज है इसमें 52 पीस की एसेसरीज जो हमको फ्री में मिलती है वो हमारे इस छोटे से बॉक्स में है, जिसको मैं अभी आपको एक एक करके दिखाऊंगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि फ्लेक्सिबल सॉफ्ट जो है ये हमारी कुछ इस तरीके से इस साइड पे लगी हुई है। इसको हम निकाल लेते हैं और फिर हम इसको कनेक्ट भी करेंगे अभी, और इसके बाद मैं इसको आपको चला के दिखाऊंगा। यहाँ पे मैंने खास ये ही क्यों परचेस किया ये आप आगे जान पाएंगे। यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके वर्क को आसान करने के लिए, हैंडी करने के लिए यहाँ पे इसमें इस तरह की एक साफ्ट जो है इसमें मिलती है हमको, और इसमें हम अपनी बिट्स जो हैं उनको लगा के और अपना जो काम है ग्राइंडिंग का या वुड वर्किंग जो भी काम हमको करना है वो हम कर पाते हैं। तो यहाँ पे आपने ये देखा कि ये हमारी सॉफ्ट है।
इसके अलावा यहाँ पे अब हम एसी सीरीज जो है इसकी देख लेते हैं कि एसी सीरीज में हमको क्या-क्या मिलता है, फिर हम इसको अपने Tool के साथ कनेक्ट करके और यूज करके देखेंगे। तो चलिए मैं इसकी सारी एसी सीरीज जो है वो आपको दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने जो सारी एसी सीरीज थी उसको अलग कर दिया है। यहाँ पे आप देख पाएंगे इस साइड के जो पार्ट्स हैं ये हमारे एक अलग पैकिंग में थे और इस साइड के पार्ट्स हमारी एक अलग पैकिंग में थे। साथ ही आप यहाँ पे जो कार्बन ब्रश देख पा रहे हैं, ये ब्रश हमारे रखे हुए हैं। तो यहाँ पे टोटल इतनी हमको एसी सीरीज साथ में मिली थी, जिसमें क्या-क्या चीजें हैं ये आप देख लीजिए। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये स्टोन वाली बिट्स है जिनमें कि स्टोन लगा हुआ है, यानी ये ग्राइंडिंग स्टोन वाली बिट्स हो गई जो कि हमारी साथ में आई। साथ ही आप देखेंगे यहाँ पे दो बिट्स और हैं, ये जो बिट्स हैं ये डायमंड ग्राइंडिंग बिट्स हैं। तो यहाँ पे ये एसी सीरीज हो गई। इसके बाद आप यहाँ पे ऊपर देख पाएंगे ये जो आप एसी सीरीज देख रहे हैं, ये इस तरह के जो सैंड पेपर है हमारे, ये राउंड शेप में इनको माउंट करने के लिए दिया गया है। इसके बाद दो और बिट्स जो है अटैचमेंट बिट्स हैं, इनमें भी हमारे ये जो दूसरे तरह की एसी सीरीज है इनको लगाया जाता है, जिसके बाद यूज किया जाता है। इसके अलावा आप एक एलन की और एक रिंच जो है इसको देख पाएंगे। यहाँ पे ये पार्ट्स हमारे एक अलग पैकिंग में थे। इसके अलावा दूसरी पैकिंग में हमें क्या मिला था, यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये राउंड शेप के जो हमारे सैंड पेपर्स हैं ये साथ में थे। साथ ही आप देख पाएंगे ये भी सैंड पेपर हैं, यहाँ पे ये सेवन सैंड पेपर जो है राउंड शेप के ये सैंड पेपर साथ में थे। साथ ही आप यहाँ पे देख पाएंगे पॉलिश करने के लिए पॉलिश बफ्स जो है ये हमें इसके साथ मिले थे। दो ये बड़े साइज के हैं, दो छोटे साइज के हैं। इसके अलावा आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये सैंड स्टोन है, ये दो राउंड शेप के सैंड स्टोन हैं जो कि हमारी इन अटैचमेंट बिट्स के साथ लग जाते हैं। इसके अलावा एक ये इस तरह का ब्रिक है जो कि ग्राइंडिंग स्टोन है एक तरह का। इसके अलावा आप यहाँ पे देख पाएंगे ये राउंड शेप के जो आप देख पा रहे हैं ये कटिंग डिस्क, ये हमारे मेटल या प्लास्टिक की कटिंग के लिए डिस्क है। तो यहाँ पे ये डिस्क हो गई। इसके अलावा यहाँ पे आप देख पाएंगे ये चार और पार्ट्स आपको दिख पा रहे हैं, ये हमारे चक के पार्ट्स हैं। इनमें हम अलग-अलग साइज के जो हमारे बिट्स हैं इनको अटैच कर सकते हैं। ये हमें एक्स्ट्रा एक चक मिला है साथ में। इसके अलावा आप यहाँ पे दो बिट्स और देख पाएंगे, तो ये होल करने के लिए बिट्स हैं। तो ये एसी सीरीज जो है हमें साथ में मिली थी। चलिए मैं इसको आपको नजदीक से दिखा देता हूँ कुछ एसी सीरीज इसमें से। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये जो सैंड स्टोन है ये कुछ इस तरीके से बिट्स पे ही लगा हुआ है। तो इसी तरीके से ये सभी अलग-अलग शेप के जो सैंड स्टोन है ये इस तरीके से बिट्स पे लगे हुए हैं। इसके अलावा आपको मैं अटैचमेंट जो है और अटैचमेंट भी दिखा देता हूं। जैसे आप यहां पे देख पाएंगे ये एक अटैचमेंट है जिसपे कि हम जो ये हमारा सैंड पेपर है इस तरीके से राउंड शेप में इसको हम ऊपर एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसको हम एडजस्ट करने के बाद यूज कर सकते हैं। तो ये इस तरीके का सैंड पेपर हो गया। इसके अलावा मैं आपको और दिखाता हूं, जैसे कि आप यहां पे देख पाएंगे ये दो बिट्स और दी हैं, यहां पे आप देख पाएंगे। तो ये जो है इनमें हम जो ये हमारे जो हमारे पॉलिश वाले बफ हैं इनको अटैच कर सकते हैं। इसको अटैच करने के लिए बिल्कुल सिंपल इस तरीके से आप इसको अंदर जब टाइट करेंगे तो ये इसी में लॉक हो जाएगा, लग जाएगा, जिसके बाद आप इसको यूज कर पाएंगे। तो ये स्पेशली बफ के लिए है ये।
और इसको आप बफ में यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा आप देख पाएंगे ये अटैचमेंट, इसमें एक स्क्रू लगा हुआ है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। और इस स्क्रू को आप जो डिस्क है, इसमें अलग-अलग तरह की डिस्क है, कटिंग डिस्क या ये हमारी Sanding डिस्क जो है, इनको आप अटैच कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं ये पेपर टाइप की ये आपकी Sanding डिस्क है जिसको आप इसमें अटैच कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पे देख पाएंगे ये कटिंग डिस्क है, तो ये कटिंग डिस्क जो है ये भी इसमें अटैच कर सकते हैं। मैं आपको अटैच करके यहाँ पे थोड़ा सा दिखा देता हूँ जिससे कि आपको क्लियरिटी रहे। तो यहाँ पे इस तरीके से स्क्रू को हम ओपन कर सकते हैं और इसके बाद इसमें दो ये वॉशर्स डले हुए हैं, तो एक साइड में एक वॉशर रहेगा और दूसरी साइड में इस तरीके से दूसरा वॉशर रहेगा और इस तरीके से आप इसको इस पे अटैच कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके से मैंने इसको अटैच कर दिया है और इसके बाद इसको आप जो है टाइट कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो रेंच आपको दी गई है, इस रेंच में ही एक साइड पे आप देखेंगे कि इस साइड पे स्क्रू ड्राइवर की तरह इसको यूज किया जा सकता है। तो इस तरीके से आप इसको टाइट कर सकते हैं। तो ये कटिंग के लिए आप इस तरह की डिस्क जो है इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसा कि आपने देखा यहाँ पे इस तरीके से आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे जो हमारे बड़े ग्राइंडर्स होते हैं उनमें इस तरह की कटिंग डिस्क जो है ये लगती है, लेकिन बड़े काम के लिए ये हमें सुविधाजनक होती है। जहाँ पे छोटा काम है वहां पे इस तरह की डिस्क जो है इसको आप यूज कर सकते हैं। अब इसकी साइज की तुलना आप ऐसे लगा सकते हैं कि ये इतना ज्यादा छोटा है कि आप इस तरीके से कंपैरिजन कर सकते हैं कि इसके होल के लगभग बराबर है। तो यहाँ पे इस तरह का ये जो कटर है इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं अपने विभिन्न कामों में और आपकी जैसी आपको जरूरत हो, जैसी रिक्वायरमेंट हो, उस जगह पे आप इसको इस तरीके से यूज कर सकते हैं। और कटिंग वगैरह जो है ये प्रॉपर तरीके से कट कर सकते हैं, इससे मेटल वगैरह भी आप कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एसी सीरीज हमने देख ली है। चलिए इसको यूज करके देखते हैं कि क्या ये प्रॉपरली वर्क करता है और कितना नॉइस है और किस तरीके से अटैचमेंट को आपस में एक दूसरे के साथ लगाना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं mini Grinder जो है ये हमारा काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट है साइज में। यहाँ पे आपको साइज की तुलना मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। जो हमारा नॉर्मल एंगल ग्राइंडर है वो कुछ इतना बड़ा होता है साइज में, जबकि ये Tool जो है ये Tool साइज में हमारा इतना बड़ा है। आप यहाँ पे देख पाएंगे Tool की साइज को मैंने कंपेरिजन करके दिखा दिया है। चलिए मैं Tool के जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देखेंगे कि ये mini Grinder जो है इसमें एक यहाँ पे स्विच लगा हुआ है जिसको हम ऑन पोजिशन में करते हैं तो ये हमारा रोटेट करने लगता है। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एक यहाँ पे नॉब दी है जिससे हम इसकी स्पीड जो है उसको कंट्रोल कर सकते हैं। नंबर वन जो है इसकी मिनिमम स्पीड है, इसके बाद नंबर टू, नंबर थ्री और नंबर फोर, नंबर फाइव और नंबर सिक्स, इसके बाद ये मैक्सिमम स्पीड हो गई। सिक्स के आगे लास्ट में हमारी मैक्सिमम स्पीड जो है यहाँ पे मिलती है। तो मिनिमम स्पीड जो है वो टेन थाउजेंड आरपीएम है और मैक्सिमम स्पीड जो है वो थर्टी टू थाउजेंड की स्पीड है। तो यहाँ पे आपने देखा कि इसकी स्पीड जो है इस तरीके से वेरिएबल है और इसको हम कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए मैं इसको एक बार आपको चला के दिखा देता हूं। यहाँ पे आप देखेंगे कि जब हम मिनिमम स्पीड में रखते हैं तो इसकी नॉइस जो है वो लगभग इतनी है, आप देख पा रहे हैं, और इसकी नॉइस बढ़ती है जैसे जैसे हम इसकी स्पीड जो है उसको इंक्रीज करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं काफी ज्यादा नॉइस जो है वो करता है ये, और इस तरीके से इसकी नॉइज़ जो है हालांकि काफ़ी है, लेकिन आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इसमें जरा भी वाइब्रेशन नहीं है जब हम इसको यूज़ कर रहे होते हैं। यहाँ पे बिल्कुल भी मुझे वाइब्रेशन जो है वो महसूस नहीं हो रहा है। चलिए इसके साथ मैं जो अटैचमेंट्स हैं उनको अटैच करके फिर आपको दिखाता हूँ। साथ ही हम जो एक्सटेंशन इसके साथ दिया गया है उसको भी अभी जो है एडजस्ट करके और फिर उसको यूज़ करके देखेंगे। तो मैं यहाँ पे जो हमारी कटिंग डिस्क है इसी कटिंग डिस्क को इसके साथ अटैच करूंगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसका जो चक है, ये चक यहाँ पे स्पेंडल लॉक का सिस्टम दिया गया है। इसको आप जब रोटेट करेंगे तो एक ऐसी पोजीशन आएगी जिसमें ये लॉक हो जाएगा। अब ये जो चक है इसको हम खोल पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने इसको लूज कर दिया है और इसके बाद इसकी जो अटैचमेंट है इसको हम इस तरीके से इसके साथ टाइट कर सकते हैं। वैसे आप हाथ से ही टाइट कर सकते हैं, लेकिन बेहतर रहेगा कि आप इसको एक बार इसके साथ जो दिया गया रिंच है इसके साथ में टाइट करें। तो इस तरीके से मैंने इसको टाइट कर दिया है। अब जो है ये लूज नहीं होगा और ये प्रॉपर तरीके से लॉक हो चुका है। तो मैं इससे आपको कोई भी चीज़ जो है उसको कट करके दिखाता हूं। सबसे पहले हम इससे मेटल को कट करेंगे। तो चलिए एक मेटल का रॉड जो है उसको हम लेते हैं और इसको कट करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि मैंने एक ये काफ़ी मोटा मेटल जो है इसको लिया हुआ है और इसी को हम कट करेंगे। तो चलिए मैं इसको ऑन कर देता हूं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने इसको ऑन कर दिया है और इस मेटल रॉड को हम कट करते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिनिमम स्पीड जो है इसकी रखी हुई है और हम इसी स्पीड में इसको कट करते हैं। तो क्या ये कट कर पाएगा? तो यहाँ पे आप देख पाएंगे मैं इसको बंद कर देता हूं और फिर मैं इसके कट्स जो हैं वो आपको दिखाता हूं। आप यहां पे देख पाएंगे कि इसमें जो कट्स हैं वो मैंने लगाए हैं और हल्का सा कट लगाया है, हालांकि चूंकि मैं यहां पे टेस्ट कर रहा हूं। और अगर आप चाहें तो इसको पूरी तरीके से भी इस ग्राइंडिंग जो Tool है इसकी सहायता से काट सकते हैं, लेकिन ये छोटे मोटे काम करने के लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। और इस तरीके का हैवी वर्क जो है वो भी आप इससे कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे हैवी वर्क करने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा। तो यहाँ पे आपने देखा कि इस कटिंग डिस्क से हमने ये जो रॉड है इस पे इस तरीके से कट लगाया है। अभी हम और भी कुछ कट करके इससे देखते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने एक प्लास्टिक का टुकड़ा लिया है इस तरीके का और इसको हम कट करके इसी डिस्क से देखते हैं कि क्या ये कट कर पाता है। तो यहाँ पे मैंने मिनिमम स्पीड में ही इसको रखा हुआ है और चलिए इसको हम कट करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि हम इस तरीके से इसको कट कर रहे हैं।
यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने इसको पूरी तरीके से कट कर दिया है। यहाँ पे आप इस तरीके से इसको अलग देख पा रहे हैं और ये काफ़ी ज़्यादा मोटा था, हालांकि इतना मोटा काम हमको इससे नहीं करना है, मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। आप जो छोटी मोटी चीज़ें हैं, छोटे मोटे प्रोजेक्ट्स हैं जहां पे आपको कटिंग का या फिनिशिंग करने का या कहीं ग्राइंडिंग करने का, तो वहां पे आप इस Tool को यूज़ कर सकते हैं। आपके लिए ये Tool काफ़ी बेहतर रहेगा। मैंने मोटा ही काम आपको यहाँ पे करके दिखाया है। और जैसे आपको मेटल में नाम लिखना है अपना या कोई लोगो बनाना है तो आप इन स्टोन अटैचमेंट्स का उपयोग कर सकते हैं, या जैसे आपको ग्लास या मार्बल में जो है कुछ लिखना है या कुछ लोगो वगैरह बनाना है तो आप वहाँ पे डायमंड बिट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आपको डायमंड बिट्स जो है उनको भी दिखा देता हूँ। दो तरह की डायमंड बिट्स जो है इसके साथ में आई हैं और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये इस तरीके की डायमंड बिट्स हैं जो कि इसके साथ में हमको मिली हैं और इससे आप ग्लास वगैरह में जो है कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं। और ये Tool जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे, क्योंकि इसमें जरा भी वाइब्रेशन नहीं है और ये प्रॉपर तरीके से वर्क करता है। हालांकि मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसको जब भी आप यूज़ करें तो प्रॉपर तरीके से आप अपने गॉगल्स जो है सेफ्टी के लिए अपनी आंखों में लगा के रखें और हाथों में आप जो है ग्लव्स का इस्तेमाल करें प्रॉपर तरीके से इसको, तभी आप यूज़ कर पाएंगे। तो चलिए अब हम इसके साथ में जो हमारा अटैचमेंट है, एक्सटेंशन अटैचमेंट इसके साथ में आया है, जिसको हम यूज़ करके देखेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये एक्सटेंशन जो है इसके साथ में आई है, एक्सटेंशन शाफ्ट इसको कहते हैं, और इसको हम इसके साथ में अटैच कर सकते हैं, जिसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो जाएगा हमारे लिए। और इसको हम जैसे हम पेन वगैरह हाथ में रखते हैं या जैसे सोल्डिंग वगैरह करते हैं हम, उस तरीके से हम इसको यूज़ कर पाएंगे और काफ़ी ज़्यादा सुविधाजनक रहेगा, क्योंकि ये Tool जो है काफ़ी ज़्यादा वेटेड है और इसको हाथ में लेके अगर हम काम करते हैं तो हमको काम करने में थोड़ी सी असुविधा होगी, लेकिन इससे हम सुविधाजनक रूप से जो अपना काम है उसको कर सकते हैं। कोई भी कटिंग करनी है या Engraving करनी है या वुडवर्क में अगर कुछ काम करना है, ग्लास वगैरह में कुछ काम करना है, कोई पैटर्न बनाना है तो वहां पे हम पैटर्न बना सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे इसके अंदर इस तरीके से एक वायर है, ये सेम उसी तरीके से है जिस तरीके से हमारे मोटर बाइक में आपने देखा होगा कि जो मीटर होता है हमारे बाइक का रीडिंग के लिए जो केबल लगती है उसी तरीके की केबल है। इसमें एक वायर डला हुआ है और इस वायर को हमें अपने Tool के साथ पहले अटैच करना होता है। तो यहाँ पे मैं इसको अटैच करके आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इसकी ये जो अटैचमेंट है, कटिंग Tool जो इसमें अटैच है, इसको हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे रिंच का इस्तेमाल करेंगे, चूंकि हमने इसको काफ़ी ज़्यादा टाइट किया था तो इस तरीके से मैंने इसको लूज कर दिया है, जिसके बाद ये अटैचमेंट जो है इसको हम निकाल पाएंगे। इसके बाद हमें क्या करना है कि यहाँ पे आप देख पाएंगे एक ये कैप लगा हुआ है प्लास्टिक का, इसको हमें निकाल देना है। इसके बाद हम क्या करेंगे कि जो हमारा ये एक्सटेंशन शाफ्ट है इसको सबसे पहले इस तरीके से अंदर हमें डालना है और यहाँ पे एक लॉक लगा हुआ है, आप देख पाएंगे इस लॉक तक हमको इसको पूरा ले जाना है, क्योंकि ये लॉक इंडिकेट करता है हमको कि कितना ये हमको अंदर रखना है। इसके बाद यहाँ पे स्पेंडल लॉक फीचर जो दिया है इसको हम प्रेस करके रखेंगे और थोड़ा सा इसका जो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने चक जो है इसका थोड़ा सा घुमाया है तो ये स्पेंडल जो है लॉक पोजीशन में आ गया है। अब हम क्या करेंगे कि जो इसके साथ रिंच दिया हुआ है इससे हम इसको लूज और टाइट कर सकते हैं। तो अब हमें इसको टाइट करना है, तो इस तरीके से मैं इसको जो है प्रॉपर तरीके से फुल टाइट कर दूंगा। यहाँ पे आपको विशेष तौर पे ध्यान देना है कि इसको अच्छी तरीके से टाइट कर देना है। इसके बाद जब आप इसको टाइट कर देंगे फिर आपको इसके ऊपर ये जो एल्युमिनियम का कवर आप देख पा रहे हैं इस तरीके से इसको टाइट कर देना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने इसको इस तरीके से फुल्ली टाइट कर दिया है। अब हम इस अटैचमेंट को यूज़ कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो शाफ्ट है ये अब हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको कहीं भी आप ऊपर कहीं पे हुक कर सकते हैं जहां पे आप काम कर रहे हैं, या इसको रख के भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको भी आपको इस्तेमाल करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये Tool अब हमारे लिए काफ़ी सुविधाजनक हो गया है। यहाँ पे हम इसमें अपनी वही कटिंग डिस्क जो है ये अटैचमेंट इसमें लगाते हैं। आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इसका अटैचमेंट जो है अभी नहीं लग रहा है क्योंकि ये लूज करना होगा। तो यहाँ पे एक एलन की दी गई है, इस एलन की को हमें क्या करना है, इसमें इस तरीके से रखना है और इसका शाफ्ट थोड़ा सा घुमाएंगे तो ये एलन की जो है इसके अंदर इस तरीके से फिट हो जाएगी। इसके बाद इसको हमें लूज कर लेना है और लूज करने के बाद हम आसानी से अपनी जो अटैचमेंट है इसको लगा पाएंगे। इसके बाद हमें क्या करना है, रिंच की सहायता से इसको टाइट कर लेना है। तो इसको मैं टाइट कर लेता हूँ। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं काफ़ी अच्छी तरीके से आपको इसको टाइट करना है कि ये लूज ना हो। अगर लूज रहेगा तो ये वाइब्रेशन करेगा, जिससे कि आपको दिक्कत होगी, आपका जो काम है वो उतना अच्छा नहीं हो पाएगा। तो चलिए मैं इसको जो है रन करके देखता हूँ। यहाँ पे आप देख पाएंगे मैंने इसको ऑन कर दिया है और ये प्रॉपर तरीके से रोटेट कर रहा है। अब हम इससे कुछ भी चीज़ जो है उसको कट कर सकते हैं। जैसे कि आपको मैंने यहाँ पे पहले ये कट करके दिखाया था, तो इसी को अब हम कट करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये प्रॉपर तरीके से कट कर पा रहा है और आप इस तरीके से इस Tool को इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रॉपर तरीके से आप काम जो है अपना कर सकते हैं। यहाँ पे स्पीड जो है मैंने मिनिमम रखी हुई है कि हमारी स्पीड जो है वो ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मैंने इसको प्रॉपर तरीके से कट कर दिया है। तो ये Tool जो है ये प्रॉपर तरीके से वर्क कर रहा है और आप इस तरीके से इस Tool को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये Tool जो है मैंने अमेज़न से परचेस किया है और इसका Purchase Link जो है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और आप वहाँ से इसको परचेस कर पाएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.